नमस्कार दोस्तों आपका हमारे चाइनल बंधना की रस्वी में स्वागत है आज हम बनाने जा रहे हैं बहुत ही यम्मी तिलकुट जिसमें काली तिल, सफेद तिल और इसी के साथ इसमें तीसी भी होगा तो आईए फटाफट बनाते हैं और बहुत ही कम टाइम में बन जाए और पड़ा ही यम्मी लगता है इसको ठंडियों में खासकर ज्यादा खाया जाता है और आपने कभी तीसी का तिलकुट नहीं खाया होगा तो आईए आज हम बनाएंगे और आप लोग जरूर इसी तरीके से बनाएगा और खाकर बताएगा कि यह तिलकुट आप लोगों को कैसा लगा है यहां पर देख सकते हैं हम सफेद तिल और काली तिल दोनों लिये हैं इसको अच्छे से भून लेते हैं यहां पर हमें देशी घी थोड़ा सचाहिए केवल एक चमज छोटी वाले चमज से तो दोस्तों सबसे पहले हम तिल को अच्छी तरह से भून लेते हैं और तब तक भूनेगे जब तक इसमें चटकने के आवाज ना आने लगे और हम तीसी को पहले ही भून के रख लिये हैं तो दोस्तों यहां पर तिल भून के एकदम बढ़िया से देखिए कलर भी चेंज हो गया है और इसके बाद अब इसको हम निकाल लेते हैं तो दोस्तो हम अच्छे से गला लिये हैं और एकदम चटपटा हमें जैसे हम लोग ढूंडा का चासनी बनाते हैं विल्कुल उसी तरीके से यहां पर एक चमच घी डाल दिये हैं घी डालने के वज़ा से हमारा तिल को एकदम एक नमबर का बनने वाला है इसलिए इसमें घी डालते हैं ताकि यह जब इसको जमाएं तो यह आराम से छोड़ देगा यहां पर देख सकते हैं तिल और तीसी इसमें डाल के अच्छी तरह से तो दोस्तों यहां पर तिल तीसी और सफेद तिल सब मिल गया इसको अच्छे से देखी यहां पर फस्कलास गाड़ा भी हो गया है बहुत इस तरीके से आप चाहें तो एक एक चमच एक चमच छोटे वाले चमच से डालते जाएंगे तो यह फस्कलास तो इस तरीके से हम इसको एक चमच डालते जाएंगे और यह आराम से तिल खुट जैसा हमारा बनके रेडी हो जाएगा और इसको जमने में भी टाइम नहीं ले कि अच्छे से इस पे डालेंगे तो यह देखिए थोड़ा थोड़ा डाले थे लेकिन यह फैल गया है अब इतना यह फस्क लास बिस्किट जैसा बना है ना कि आप इसको महीनों तक रखिए यह कहीं से खराब नहीं होने वाला है और इस्टील के बरतन से ज्यादा बढ़िया देख सकते हैं तो दोस्तों अगर आप लोगों को यह तिलकुट की रेश्पी अच्छी लगी हो तो प्लीज लाइक शेयर कमेंट कर यह सस्क्राइब करना बिलकुल न भूले हमारे चैनल को और यह बहुत ही यमी बनी है इतना क्रंची है कि आईए आप लोगों को हम यहां और दोस्तों यह इतना क्रंची बना हुआ है तिलकुट की इसे आप लोग जरूर बनाईएगा और इसमें तीसी डाल के बनाईएगा पहुत ही स्वाधिश्ट यह लगने वाला है तो चलिए मिलते हैं नेस्ट वीडियो में तब तक के लिए धन्यवाद दोस्तों लाइक कर बना विलकूल नभूले